सब्सक्राइब कीजिए टेक्निकल गुरुजी चैनल को और बेल आइकन को दबाईए लेटेस्ट टेक्नलोजी वीडियोस सबसे पहले देखने के लिए रुष्कार दोस्तों मैं गौरव आपका बहुत सबागत करता हूँ टेक्टोक्स की गुरुफेश एपिसोड में और लिखे आए हूँ आपके लिए बहुत ही कबाल की टेक्नियूज चलिए शुरू करते हैं दोस्तों करते शुरुफेश रुष्कार दोस्तों सबसे पहले पुराने पूल दोस्तों सवाल गया था कि आपके इसाब से इंडिया में सबसे कम क्यों होते 5G फोन कौन सी कमणी लेके आ जाएगी तो यहाँ दोस्तों आप बते दिये हैं मेजॉलिटी ने वोट्स रियलमी के फेवर में उसके बाद में लोगों को उमीदे हैं जियो से फिर लोग बात करते हैं शाओमी की और माइक्रो मैक्स की और बाकी अदर्स की तो यहां में दूस्तों की लगता है कि फिलाल के लाइद रियु कोई रियल मी होने वाले लेकिन वैसे जियो भी कुछ दुआगा कर सकता है आज दूस्तों सवाल आप डिये है कि हाँ भई मैं तो कर पाऊंगा यूज़ तो ऐसे मतलब आपको क्या अपने बारे में क्या रगता है कि क्या आपके फोन तक 5G पहुंच पाए का 2021 के अंड तक बताना जूर क्या है आपको जवाब सीधा पोल सक्षन में जाते हुए नीचे कॉमेंट करते हुए और हमेशा हर बा पर यहां पर कुछ-कुछ डीटेल्स हमारे सामने आ चुकी है जहां पर इस फोन में होने वाली है 5000 एमेश की बड़ी बैटरी साथ दूस्तों होगा डेकर गूल असिस्टेंट बटन उसके राव दूस्तों यहां पर 13 Megapixels का एक रियर कैमरा है बिसकली डूल कैमरा से टप ह है साम दूस्तों यहां पर हमारे पास में होगा एक HD प्लस डिस्प्ले तो बड़ी बैटरी और दूस्तों मतलब यहां पर शायद कुछ-कुछ चीज़ें और इंटरस्टिंग हुई इसी फोन में खीमत भी 10,000 के नीचे हो सकती है लेट सी क्या होती है पूरी कहानी मोट्रो अगला उस अपडेट निकल के आता है यहां पर शायूमी को लेकि ने एक ट्वीट किया था इंडिया में कि यहां क्या प्रेफर करोगे आप एक बेस्ट एज़ेटी डिस्पले 120 हर्ट के साथ में या फिर एक अमुलेड स्क्रीन और यहां पर दोस्तों आमुलेड स्क्रीन जो है वो पोल जीत गया जो कि अफकॉर्स होना ही था तो बात में वो ट्वीट का पूरा सबूत जो है वो जड़ से भीज़ेद डिलीट कर दिया अब ऐसे वे पोल उल्टा पड़ गया तो डिलीट कर दिया या क्या पता एक हाइप दने के लिए किया हो बिकॉज अनेक्स्पेक्टिड काम करना हो और एमुलेड डिस्पले को ही लेकिया आना हो लेट सी क्या होती अभी खेर पूरी कहानी अगला उस अपडेट निकल के आ जाएगी या फोन के साथ में भीजा को आएगा अटाच्मेंट वो तो खहर हो हम देखेंगे लेकिन वैसे फोल्डिंग आइफोन सुनके ही या काफी ही वतलब इनो excitement सा हो जाता है क्योग अगर अपल कोई चीज एक्जीज करेगा तो वो डेफिन दूस्तों करेगा अगला उस्तों अपडेट निकल के आता है किस तरीके से फेस्बुक लेके आता है कीमत क्या होती है और क्या ये इंडिया में लाँच होती है या नहीं अगला उस्तों अपडेट निकल के आता है हमारे पास में आपल को लेके और आइफोन 13 की भईया कहानिया चल रही है जहां पर दूस्तों ये रिपोर्ट्स के एक पोर्टलेस आइफोन होगा जहां पर अल्वेज ओन डिस्पले होगा एस्ट्रो फोटोगरिफर दूस्तों अपर हमको option मिलने वाला है और इसके रावा कुछ-कुछ और चेंजिस लेके आने वाला है अपल इन डिस्पले फिंगर्प्रिंट्स काने की बातें भी चल रही है तो लगता है कि आइफोन 13 है वो एक काफी मेजर चेंज होगा अभी करेंट आइफोन लैनप के हिसाब से अ अभी कंपनी है लेकिन अभी ऐसे में इतने इक्जाक्ली कि क्या दोस्तों होती है डील बाइट डांस की और टिक टॉक का जो फूरा जो इंडियन सेटप है वो आखिर कब तक बिक पाता है और फिर इसका मतलब तो समुझ लोग की वापस आने की चांसे अलमोस्ट जीर ही है बैसे आना भी नहीं जिए भाई अगल उस्तों अब्डेट निकल के आता है यहाँ पर हमारे पास में सोनी एक्सपेरिया 10 मार्क 3 को लेके यह दोस्तों लीक हुआ है गीक बेंच पे जहाँ पे स्नापडरगन 690 प्रोसेसर हमको मिलने वाला है साथ मोस्तों होने वाली है 6GB क राम सोनी के फोन्स में थोड़ा सा वो नंबरिंग का रहता है आगे पीछे मतलब मार्क 1 2 3 और यह फिर नंबर 1 10 100 तो नहीं है 10 यह फिलाल तो किया है अभी इंडिया में तो बात करके इतना ज्यादा फाइद ही क्या है और लिग उस तो गहानी कर निकल के आती है यहाँ प 100 Megapixels का Selfie Camera I mean बहुत ज्यादा ही भीया clarity बिल जाएगी उसके बाद में beauty वगर है mode लगारे के बाद तो लोग पता नहीं क्या से क्या बन जाएगी उन Selfies में लेट सी कि कौन से मैं आप गैस करें बाद और नीचे कॉमेंट में कि अगर एक काम हो तो actual में कौन सा ब्रांड अचीव कर पाया और फिलहाली दोस्तों सबसे ज्यादा Megapixel काउंट वाली Selfie कितने Megapixel की है मुबाइल फोन में मुझे नीचे कॉमेंट करके जरूर बताना अगले अपडेट निकल के आता है दोस्तों यहाँ पर मारे पास में Realme Narzo 30 लाइनप को लेकिशा में बॉक्स सामने आ चुका है अगली काने दोस्तों निकल के आती है रेड्मी Note 10 series के लाइनप लाँच को लेकिशा और यहाँ दोस्तों इंडिया में यह Amazon पे एक बार लीक हुआ लिस्टिंग सामने निकल का यह उसके लिलते मालों भी चलता है कि पहले बार तो चार अलग अलग मॉडल्स आने वाले है रेड्मी Note 10 4G, रेड्मी Note 10 5G, रेड्मी Note 10 Pro 4G और रेड्मी Note 10 Pro 5G और यहाँ में दोस्तों जो लाँच है वो होने वाला है 10 March को 10 तारीक होना मेक सिंस विकाज शामी जो है बहुत ज़्यादा 10 दस दस कर रहा है और बाकी चार फोन भी आ सकते हैं बस देखना यह है बाकी और इस्पेक्स किया रहेती है इनी फोन्स की अगला उस अबडेट निकल के आता है यहाँ पे मारे पास में Samsung Galaxy A72 को लेके कुछ-कुछ दोस्तों अभी डीटेल्स निकल के आ रही है बिसिकली काफी उस तो जादा हाइप है Galaxy A52 और A72 के अराउंड इन्डिया में यह फोन उसनों शायद हम दिखेंगे अभी आने वाले कुछ टाइम में लाँच होते वे और मतलब इनफाक दोस्तों 5G होगा और बहुत सारे फीचर्स वगरा भी होंगे 4G variants भी होंगे और कुछ नया शायद Samsung प्लान कर रहा है और कोई बड़ी बात नहीं कि दोस्तों यहाँ जो A52 वगरे जो स्मार्टफोन है वो एक पर वापस से दुनिया का सबसे ज्यादा बिखने वाला फोन बन जाए अगला अपडेट दोस्तों निकल के आता है यहाँ पर Samsung Galaxy F62 को लेके इंडिया में दोस्तों फोन ये लाँच हो चुका है और ऐसे में जो कीमत है वो है 23999 और 25999 दो लग-लग variants के लिए ऐसे से बैक में दोस्तों कुछ कार्ड ओफर्स वगरे भी चल रहे हैं मैं लेके आया थ इसका एक full on speedy unboxing video जो की मैंने दोस्तों शूट किया था बोध international circuit पे खाफी ज्यादा मेहनत लगी थी कुछ 100 लोगों का crew बहुत सारी मेहनत तो शूटिंग editing वगरे effects वगरे दोस्तों काफी सारी चीजे थी आप में से काफी लोगों ने इस वीडियो को देख लिया है पसंद दोस्तों अभी जो है वो manufacturing unit करनाटका में setup की जाएगी टेसला के ऐसे दोस्तों बताया है वहां के chief minister Mr. Yadirupa ने और यहां बात यह चल रही है कि वह यह टेसला इंडिया में आने वाला है अब दोस्तों बात करेंगे टेसला करनाटक में एक अपना manufacturing पूरा setup लगाने वाला है तो आगे चलके हम जरूर रिखते हैं कि वह यह टेसला इंडिया में काफी बड़े scale पर काम करेगा और कीमत खेर क्या होती है टेसला मोडल्स के इंडिया में और क्या पता है इंडिया के लिए कुछ स्पेसिफिक एक नेगाड़ी डेवलप हो जाती है क्या उसके दिखर है क तो थोड़ा से इंजार करना ही पड़ेगा तो दोस्तों बस फिलावड़ो में इतना ही दिखने के लिए आपको उसमरेबाद मुझे उमीद है कि आपको बड़ी पसंद आया होगा अगर आपका कोड़ सालो सुझाब हो तो आपनी जामन करना मत भूलियेगा अगर आपने आपके वोड़ो को लाइक शेर नहीं किया है तो लाइक भी कर देजिए शेर भी कर देजिए और चैनल को सब्सक्राइब पर ड़ी मत भूलियेगा कि मैं आपके लिए रोजवाना ऐसी वीडियो लेके आता रहता हूं तो स्लावरो में इतना ही जेहंद वंदे मातरम